हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम है विकास। तो आइए फ्रेंड्स अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम कुछ बहुत ही बेहतरीन Current Affairs डिस्कस करने वाले हैं फरवरी मंथ के, जो कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड होने वाले हैं। स्पोर्ट्स से रिलेटेड कोई नया इवेंट हुआ हो या किसी को कोई अवार्ड मिला हो या कोई टेनिस में फर्स्ट पोजीशन आई, क्रिकेट में किसने रिटायरमेंट ली, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। टू द पॉइंट बात होगी, टू द पॉइंट क्वेश्चंस आएंगे एंड बस आपको नोट डाउन करके चलना है। एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड होने वाली है आपको इसमें। तो आप समझिए पूरा आपका फरवरी का पूरा मंथ स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनेगा इस वीडियो में कवर हो जाएगा। जनवरी की वीडियो जाके ज़रूर देखिएगा, हमारी जनवरी की वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आ चुकी है। तो let's start with our video. लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सबके लिए। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको Current Affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको Current Affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे Current Affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा Current Affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको Current Affairs हिंदी में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको Current Affairs के, Current Affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के Current Affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF. PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर वन ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर। अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात यह है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की PDF भी प्रोवाइड करते हैं, जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं, जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा क-, पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आपको कोर्स का तो हम मैंने बता दिया कि कोर्स परचेज करना है, क्या कोर्स होगा। अब आपके लिए एक बहुत हेल्पफुल चीज़, जैसे ही आप कोर्स को परचेज करते हैं एंड आप चेकआउट करने वाले होते हैं ना, तो आप Vikas10 प्रोमो कोड यूज़ कीजिए। Vikas10 यूज़ करते ही जैसे आप प्रोमो कोड में डालेंगे ना, तो आपको सीधा 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। एक्स्ट्रा 10% वहाँ पे जो डिस्काउंट होगा वो अलग होगा, लेकिन उसके अलावा आपको टोटल 10% आपकी जो फाइनल वैल्यू होगी ना, उस पर डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो सीधा आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा हमारा कोड यूज करते ही। चलो अपनी वीडियो फिर स्टार्ट करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जो पहले इंफॉर्मेशन हम देखेंगे वो हमारी अशोक डिंडा से रिलेटेड है। अशोक डिंडा एक इंडियन क्रिकेटर थे और इन्होंने अभी रिसेंटली अपनी रिटायरमेंट को अनाउंस कर दिया है क्रिकेट से। On second February Indian bowler Indian bowler Ashok Dinda announce his retirement from all formats of cricket at the age of 36। ये जब 36 साल के हुए, इन्होंने अपनी क्रिकेट से, सारे फॉर्मेट के क्रिकेट से अपने रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है। He is one of the quick bowlers, he is one of the quick bowlers in Indian domestic cricket. He hails from West Bengal. ये किस जगह से आते हैं, किस स्टेट से आते हैं, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वेस्ट बंगाल से। रिसेंटली भी एक क्वेश्चन पूछे गए हैं कि जो प्लेयर्स फेमस प्लेयर रहे हैं वो अगर न्यूज़ में रहे थे तो पूछा जाता है कि वो कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो अशोक डिंडा आपकी वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अगली अगर हम कुछ इंफॉर्मेशन देखें अशोक डिंडा से related, he made his one day international debut in May 2010 against Zimbabwe. इन्होंने अपना जो ओडीआई में डेब्यू लाए थे ये आया था 2010 में, और 2010 में किसके अगेंस्ट? जिम्बाब्वे के। जिम्बाब्वे के अगेंस्ट इन्होंने अपना ओडीआई का पहला मैच खेला था, ठीक है। और यही अगर हम बात करें, यही अगर हम बात करें, he has around 420 first class wickets और उन्होंने कम से कम 13 ओडीआई और 9 T twenty representing India and took 12 से 17 विकेट्स रिस्पेक्टिवली। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। जो हम पहले इंफॉर्मेशन देखेंगे वो हम अपनी अशोक डिंडा से रिलेटेड देखेंगे। अशोक डिंडा एक इंडियन क्रिकेटर रहे हैं और ये बहुत अच्छे बॉलर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अशोक डिंडा रिसेंटली जो अभी रिटायर हुए हैं वो क्या थे, वो एक फेमस या फिर बहुत अच्छे बॉलर कह सकते हैं आप, बॉलर रहे हैं, ठीक है। फिर अशोक डिंडा से रिलेटेड अगर हम कुछ इन्फॉर्मेशन देखें तो इंडियन बॉलर रहे हैं अशोक डिंडा। ये 36 साल के थे जब इन्होंने अपनी रिटायरमेंट अनाउंस करी। इन्होंने सारे फॉर्मेट के क्रिकेट से अपनी अनाउंस, रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया, from all form of cricket, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ देखें तो इन्होंने अपना जो इनका पहला डेब्यू मैच था ओडीआई का, आई रिपीट, जो ओडीआई का इनका पहला डेब्यू मैच था वो किसके अगेंस्ट था? वो था जिम्बाब्वे के अगेंस्ट, वो था जिम्बाब्वे के अगेंस्ट। और ये कब था? 2010 में इन्होंने अपना पहला ओडीआई मैच खेला था जिम्बाब्वे के against. Alright, first debut match 2010 मई में he made his first international ODI. ODI की फुल फॉर्म पता है वैसे आपको, वन डे इंटरनेशनल होती है। कई लोग हम ओडीआई बोलते रहते हैं लेकिन पता नहीं होता कि वन डे इंटरनेशनल मतलब 50-50 ओवर का जो मैच होगा आपका, ठीक। फिर इसके अलावा याद रखना है इन्होंने अभी तक कुछ 420 फर्स्ट क्लास विकेट लिए हैं, 13 ओडीआईज में खेले हैं, 9 टी ट्वेंटी खेले इन्होंने, और रिप्रेजेंटिंग इंडिया को करते करते इन्होंने 12 से 17 विकेट भी रिस्पेक्टिवली ली है ओडीआई और टी ट्वेंटीज में। फिर इन्होंने अभी रिसेंटली अभी आईपीएल इतना फेमस हो रहा है तो इन्होंने आईपीएल की भी कुछ टीम्स में पार्टिसिपेट किया, जैसे Kolkata Knight Riders, Pune Warriors, Delhi Daredevils, Rising Pune Serpents, Royal Challengers Bangalore. ये आईपीएल में इन सबने इन्होंने पार्टिसिपेट किया है। इन्होंने टोटल 78 आईपीएल गेम्स खेले हैं और उनमें से इन्होंने टोटल 68 विकेट्स लिए है। एक चीज और याद रखना, इन्होंने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी मैच खेले हैं। कौन सा नाम याद रखना आपको, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। ये आपके अशोक डिंडा जी द्वारा खेला गया है। रिप्रेजेंटिंग, ये किस टीम को रिप्रेजेंट करते हैं जब ये खेले, ये 3 बार खेला गया है और ये गोवा की टीम से खेलते थे, ठीक है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि सैयद अली, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी आपकी किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, ये आपके क्रिकेट से रिलेटेड है। एक क्वेश्चन इन आपके अशोक डिंडा जी गोवा की टीम से खेलते थे और ये अभी तक तीन सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी मैचेस खेल चुके हैं। ऑल राइट, तो ये था आपका अशोक डिंडा से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। ये रिसेंटली अभी रिटायरमेंट इन्होंने अनाउंस कर दिया अपने सारे क्रिकेट के फॉर्मेट से। ऑल राइट, और ये अभी 36 साल के हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कि आईसीसी ने बाईजूस को अपना ग्लोबल पार्टनर अनाउंस कर दिया है 2021 से 2023 तक। इंपॉर्टेंट चीज याद रखने की कि आईसी ने, आईसीसी जो कि आपकी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल है, उन्होंने बाईजूस को अपना ग्लोबल पार्टनर अनाउंस कर दिया। बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, मार्क करके चलिएगा, ठीक है। और जो टाइम पीरियड है वो है आपका 2021 से लेके 2023 तक, ठीक है। बाईजूस आईसीसी का ग्लोबल पार्टनर 2021 से 2023 तक। ऑलराइट, चलिए। The International Cricket Council ICC announced Byju's as its global partner for 2021 से 2023. Under the 3-year agreement, Byju's will partner all the events of ICC from 21 to 23, including the men's T20 World Cup in India and the ICC Women's Cricket World Cup in New Zealand. मतलब ये वहाँ पे सारे इवेंट के पार्टनर रहेंगी। कब? जब मेन 2020 वर्ल्ड कप होगा इंडिया में और आईसीसी वीमेंस वर्ल्ड कप जो कि होने वाला है न्यूजीलैंड में। दो इंफॉर्मेशन और कितनी अच्छी इस क्वेश्चन से मिली आपको कि मेंस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कहां पर होगा? ये आपका होगा इंडिया में। और अगर मैं बात करूं ICC women's cricket world cup, ICC women's cricket world cup ये कहां पे होगा? ये आपका होगा न्यूजीलैंड में। ऑलराइट, ठीक है, तो ये आपका रिलेटेड होगा इंफॉर्मेशन। आईसीसी ने रिसेंटली बाईजूस को अपना ग्लोबल पार्टनर बनाया 2021 से 2023 के बीच में। फिर अगर मैं बात करूं तो इंडिया का जो इंडिया होस्ट करेगी man T twenty world cup और जो ICC women's cricket world cup होगा वो होस्ट करेगा न्यूजीलैंड को। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे नमन ओझा की। नमन ओझा ने भी क्रिकेट के सारे फॉर्मेट से अपने रिटायरमेंट ले लिया है। नमन ओझा भी करंटली 37 इयर्स के हैं और ये जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं वो है मध्य प्रदेश। इंपॉर्टेंट चीज़ है मध्य प्रदेश, याद रखना, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फॉलोइंग पर्सन किस स्टेट से बिलोंग करता है, ठीक है, ये और क्रिकेट से एसोसिएटेड है, इस क्वेश्चन में आ गया। तो चलिए पढ़ते हैं। Former Indian cricket, former Indian cricketer जो कि विकेट कीपर थे और बैट्समैन रहे हैं, Naman Ojha 37 years old from Madhya Pradesh has announced his retirement from all formats of cricket. मतलब उन्होंने सारे फॉर्मेट के जो क्रिकेट के जितने भी आईसी आपके ओडीआई हो गया, टेस्ट मैच हो गया, टी ट्वेंटी हो गया, तो उन्होंने सबसे संन्यास ले लिया है, रिटायरमेंट ले लिया।
He has represented India in all the three formats and holds the record for the fourth most dismissals 351 wickets by a wicket keeper in a Ranji Trophy. मतलब जैसे जो ये विकेट कीपर हैं तो इन्होंने जितने लोगों को रन आउट किया या फिर कॉट बिहाइंड द विकेट या फिर जो आउट करा एज विकेट कीपिंग वो है 351 और ये मोस्ट डिसमिसल्स रहे हैं for a Ranji Trophy player. अगर हम नमन ओझा के कैरियर की बात करें तो इन्होंने अपना कैरियर डेब्यू कब किया था? 2000 और 2021 में रिप्रेजेंटिंग मध्य प्रदेश में। He made his international debut इन्होंने पहली बार जिम्बाब्वे के अगेंस्ट किया था जो कि 2010 में था for the tour of Zimbabwe. ODI एक होता है आपका डोमेस्टिक क्रिकेट, ये डोमेस्टिक क्रिकेट में 2000-2001 में मध्य प्रदेश से खेलने आए थे, लेकिन जब इनको इंटरनेशनल डेब्यू खेलने का मतलब इंटरनेशनल लेवल पे खेलने का मौका मिला जिम्बाब्वे के अगेंस्ट, जो टूर ऑफ जिम्बाब्वे था 2010 का। Alright, he represented India in a test match against Sri Lanka in Colombo, Sri Lanka in 2015 and became the first test cricketer from Madhya Pradesh since Rajesh Chauhan. Rajesh Chauhan के बाद ये पहले क्रिकेटर बने हैं मध्य प्रदेश से, first cricketer from Madhya Pradesh since Rajesh Chauhan. Rajesh Chauhan के बाद जो मध्य प्रदेश से क्रिकेटर आया है वो थे आपके नमन ओझा। ठीक है, चलिए इसके अलावा याद रखिएगा इन्होंने कुछ आईपीएल के टीम्स में भी पार्टिसिपेट किया है, जैसे Rajasthan Royals and Delhi Daredevils. Alright, and he he scored 9753 run in the first class cricket and he also has 471 dismissals which includes 54 stumpings. ठीक है, इनके 7861 रन हैं and he is the eighth highest run getter in the Ranji Trophy. Ranji Trophy में रन बनाने वाले एट्थ पोजीशन पे हैं ये with a score of 7861 run. तो ये था नमन ओझा के बारे में। नमन ओझा मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। जो चीज़ याद रखने की है इसमें इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो यही है कि नमन ओझा किस गेम से रिलेटेड है, वो है क्रिकेट। उन्होंने अभी रिसेंटली रिटायरमेंट ली है। ठीक है, ये क्या रहे हैं, ये विकेट कीपर कम बैट्समैन रहे हैं आपके, और ये मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये रहने वाली है, तो याद रखिएगा। ऑलराइट, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पे।
तो नेक्स्ट है हमारा ऑस्ट्रेलियन ओपन। अगर हम ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करें तो इस बार 109th edition of Australian Open हुआ था। ये कहाँ पर? मेलबोर्न पार्क, मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में हुआ है। ठीक है, ये पहला ग्रैंड स्लैम इवेंट है, जो चार आपके ग्रैंड स्लैम होते हैं, ये पहला इवेंट है कि जो both men's and women's category में इस बार हुआ। आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन याद रखना हमेशा हार्ड सरफेस पे होता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हार्ड सरफेस पे खेला जाता है आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन, या फिर हार्ड कोर्ट कह सकते हैं आपको। ये ऑर्गेनाइज किसके द्वारा कराया गया था? ये ऑर्गेनाइज कराया गया है इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन द्वारा, F द्वारा, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन द्वारा ये ऑर्गेनाइज कराया गया। होता कहाँ पे, ये हार्ड कोर्ट पे हुआ है, और हुआ कहाँ था ये लोकेशन नहीं पूछी जाए तो मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में, और ये हंड्रेड एंड नाइन्थ एडिशन रहा, ठीक है। हार्ड सरफेस पे खेला जाता है, इंपॉर्टेंट चीज़। चलो अगर हम देखें जो विनर रहे इस बार मेंस कैटेगरी में वो थे आपके नोवैक जोकोविच, ठीक है। नोवैक जोकोविच सर्बिया से आपके इस बार क्या रहे, विनर रहे आपके ऑस्ट्रेलियन ओपन के, ठीक है। याद रखना ये इनका नाइन्थ टाइटल है, नाइन्थ ऑस्ट्रेलियन ओपन है नोवैक जोकोविच का। ये नोवैक जोकोविच है कहाँ से, ये आपकी सर्बिया से है, ठीक है। जो रनअप रहे, मतलब जिनको हराया नोवैक जोकोविच ने, वो थे डेनिल मेडवेडेव, ठीक है। डेनिल मेडवेडेव आपके मेडवेडेव आपकी सेकंड पोजीशन पे रहे, क्योंकि फर्स्ट पोजीशन पे नोवैक जोकोविच आ गए, ठीक है। फिर अगर हम बात करें the man single trophy of Australian Open is also known as Norman Brooks Challenge Cup. Important चीज, जो मैन सिंगल्स ट्रॉफी होती है ना ऑस्ट्रेलियन ओपन गेम्स में, उसको नॉर्मन ब्रुक्स चैलेंज कप के नाम से भी जाना जाता है। इसको इंपॉर्टेंट मार्क करके चलिएगा, ठीक है। आई रिपीट, नोवैक जोकोविच सर्बिया से इस बार 2021 का इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन का टाइटल जीता, ये उनका नाइन्थ टाइटल है। और जो मेन सिंगल्स ट्रॉफी होती है ऑस्ट्रेलियन ओपन में, मींस मेंस कैटेगरी में जो खेला जाता है, उसको नॉर्मन ब्रुक्स चैलेंज कप भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट चीज मार्क करके चलिएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट चीज हम देखें, नेक्स्ट है कि ये हमने पढ़ ही लिया कि नोवैक जोकोविच का नाइन्थ ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल है ये, एंड उनका जो अगर चारों ग्रैंड स्लैम्स की बात करें तो उसमें से एटीन्थ ग्रैंड स्लैम टाइटल रहा है ये। ऑलराइट, फिर नोवैक जोकोविच first Australian Open title came in 2008। 2008 में उन्होंने पहली बार अपना ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल जीता था। फिर नोवैक जोकोविच is now 2 grand slam title short of joint slam record for 20 title held by Roger Federer and Rafael Nadal. इन दोनों ने 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल जीत चुके हैं और अभी तक नोवैक जोकोविच का ये 18वां मेडल था, तो ये भी याद रखिए चलेगा कि नाइन्थ तो टाइटल था ये इनका ऑस्ट्रेलियन ओपन और टोटल में एटीन्थ ग्रैंड स्लैम अवार्ड था ये उनका। ऑलराइट, तो ये थे नोवैक जोकोविच। और अगर हम बात करें नाओमी ओसाका की, नाओमी ओसाका, नाओमी ओसाका ने वीमेंस कैटेगरी में ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल जीता है। याद रखिएगा ये सेकेंड टाइटल है इनका नाओमी ओसाका का Australian Open. Australian Open Naomi Osaka का सेकेंड टाइटल है। ऑलराइट, चलिए अगर हम इनके बारे में पढ़ें, ये है कहाँ से, ये आपके याद रखिएगा जापान से है। ऑलराइट, फिर Naomi Osaka from Japan defeated Jennifer Brady. Jennifer Brady आपकी रनअप रही, ये यूएसए से हैं, to win the Australian Open women's title. और अगर हम जैसे देखा कि वीमेंस मेन सिंगल टाइटल को भी एक नाम से बोला जाता था, वैसे ही वीमेंस सिंगल ट्रॉफी को ऑस्ट्रेलियन ओपन में क्या नाम से जाना जाता है? इनको जाना जाता है और या फिर बोला जाता है Daphne Akhurst memorial cup. Daphne Akhurst memorial cup के नाम से जाना जाता है किसको? वीमेन सिंगल ट्रॉफी को ऑफ ऑस्ट्रेलियन ओपन। और अगर मेंस कैटेगरी में बात करें तो वो है आपका नॉर्मन ब्रुक्स चैलेंज कप। तो कंफ्यूज मत होइएगा, अगर आपसे पूछा जाए नॉर्मन ब्रुक्स चैलेंज कप के विनर कौन रहे तो वो थे आपके नोवाक जोकोविच। और अगर आपसे पूछा जाए कि डेफिन अर्खस्ट मेमोरियल कप की विनर कौन रही, वो थी आपकी नाओमी ओसाका। आपसे ये भी पूछा जाता है इसका दूसरा नाम क्या है, तो वो है आपका women singles trophy Australian Open. All right, चलिए नेक्स्ट चीज, Naomi second Australian Open title है ये and overall fourth grand slam title है। Naomi's first Australian Open title उनको 2019 में मिला था and Naomi is only the third player after Monica Seles and Roger Federer to win the first four major finals. All right, next अगर हम बात करें with the victory Naomi Osaka move to second rank. अब ये सेकंड रैंक आ गई है in the world in the women's tennis association ranking, W T A ranking ये प्रोवाइड करता है। और स्टिल जो फर्स्ट पोजीशन पे है वो है रैंक वन, वो है एशली बार्टी और ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। एशली बार्टी आपकी ऑस्ट्रेलिया से रैंक वन होल्डर रही हैं अभी भी। ऑल राइट, अगर इसको अगर हम याद करना है तो इसको लिख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट पोजीशन पे कौन आ गई? एशली बार्टी। एंड अगर सेकंड पोजीशन पे बात करें तो वो है हमारी Naomi Osaka, Naomi Osaka. All right, चलिए अब हम कुछ ग्रैंड स्लैम टाइटल्स की बात कर लेते हैं, उनके बारे में इंफॉर्मेशन पढ़ लेते हैं। पहला है आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन। ऑस्ट्रेलियन ओपन की अगर हम बात करें तो ऑस्ट्रेलियन ओपन कहाँ पे होता है? मेलबर्न पार्क में होता है, ऑस्ट्रेलिया में। Usually takes place in the month of January and it was founded in उन्नीस सौ पाँच। मतलब मेलबर्न में होता है आपका, ऑस्ट्रेलिया में। एंड ये कब होता है? जनरली जनवरी के मंथ में होता है। एंड ये स्टार्ट कब हुआ था? ये 1905 में स्टार्ट हुआ था। और ये जो खेला जाता है हमेशा याद रखिएगा हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, हार्ड कोर्ट पे आ गया ना, टाइप ऑफ सरफेस जो होता है आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन हार्ड कोर्ट होता है। अगर हम विंबलडन की बात करें, विंबलडन की अगर हम बात करते हैं, विंबलडन आपका होता है takes place at the All England Lawns Tennis and Croquet Club London. कहाँ पे होता है? All England Lawn Tennis and Croquet Club London United Kingdom में खेला जाता है। It is the oldest tennis tournament founded in 1877। It usually takes place around the month of June July और ये ग्रास उस पर खेला जाता है। आई रिपीट, कहाँ पे होता है विंबलडन? विंबलडन आपका यूके में होता है। ऑल राइट, ये क्या है? ओल्डेस्ट tennis tournament, मतलब सबसे पुराना टेनिस का टूर्नामेंट है ये। फिर कब पहली बार कब स्टार्ट हुआ था? पहली बार ये 1877 में खेला गया था, जून जुलाई के मंथ में ये खेला जाता है। एंड ये आपका हमेशा याद रखिएगा ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। ऑलराइट, चलिए moving on to the French Open. French Open की अगर हम बात करते हैं तो French Open is also known as Roland Garros and takes place at the Roland Garros stadium. पहली चीज, सबसे पहली चीज, फ्रेंच ओपन को ही रोलैंड गैरोस अवार्ड भी बोला जाता है, ठीक है, रोलैंड गैरोस अवार्ड। इसको कहाँ खेलते हैं? रोलैंड गैरोस स्टेडियम में खेला जाता है, पेरिस में, फ्रांस में। जहां पे जौन सी कंट्री का नाम है वो वहीं खेली जाएंगी, ठीक। ये यूजुअली कब खेला जाता है? मई जून में। और ये कौन से सरफेस पे खेला जाता है? क्ले सरफेस पे। मतलब रोलैंड गैरोस फ्रेंच ओपन का दूसरा नाम हो गया। मई जून में खेला जाता है। एंड ये कब फाउंड हुआ था? 1891 में। और ये क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। ऑलराइट, ये कैसी कोर्ट पे खेला जाता है? आपके क्ले कोर्ट पे, चिकनी मिट्टी होगी उस पे खेला जाता है। नॉट चिकनी मिट्टी एग्जैक्टली, लेकिन पर्टिकुलरली वैसा ऐसा ही फॉर्मेट होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका यूएस ओपन। ये चार ग्रैंड, ग्रैंड स्लैम की बात हो रही है, तो यूएस ओपन ये टेक्स प्लेस कहाँ पर? ये न्यूयॉर्क यूएसए में होता है। Billie Jean King National Tennis Centre में होता है। It was founded in 1881, अगस्त सितंबर में खेला जाता है और हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, ठीक है। और ये अगर क्रॉनिकली वाइज देखे जाए, फोर्थ ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होता है W T and A T P calendar का। आई रिपीट, यूएसए ओपन की बात करें तो ये न्यूयॉर्क यूएसए में खेला जाता है। 1881 में फाउंड हुआ था, पहली बार खेला गया था। अगस्त सितंबर में खेला जाता है ये, और ये हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। तो एक छोटी सी चीज समराइज करने के लिए आपको मैं पढ़ा देता हूं। A F W U, Australian Open and US Open, ये दोनों हार्ड कोर्ट पे खेले जाते हैं। फ्रेंच ओपन आपका क्ले में एंड विंबलडन आपका ग्रास में। ऐसे याद रखिएगा इसको, A F W U, A पहले और आखिरी वाला हार्ड कोर्ट, बीच वाला पहले क्ले पे और फिर ग्रास पे। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट पे।
नेक्स्ट अगर हम रैंकिंग देखें, जो मेंस रैंकिंग रही है टेनिस में, वो है पहले पोजीशन पे नोवाक जोकोविच, सेकंड पे रफाल नेडल और तीसरे पे डेनिल मेडवेदेव। आपको याद रखना है, इनकी कंट्रीज भी याद रखनी है कहाँ से बिलोंग करते हैं। नोवाक जोकोविच सर्बिया से, रफाल नेडल स्पेन से और डैनियल आपके रशिया से बिलोंग करते हैं। सिमिलरली वीमेन कैटेगरी में देखें तो एशली बार्टी आपकी ऑस्ट्रेलिया से, सेकंड पे है नाओमी ओसाका और थर्ड पे है सिमोना हेल्प। एशली बार्टी आपकी ऑस्ट्रेलिया से है, नाओमी ओसाका जापान से है एंड सिमोना हेल्प आपकी रोमानिया से है। ये रैंकिंग भी याद रखना पूछी जा सकती है, इंपॉर्टेंट मार्क करके चलिएगा इसको। ऑल राइट, चलिए नेक्स्ट।
नेक्स्ट अगर हम विनर्स को एक बार फिर से फाइनली रिवाइज करें तो मेन सिंगल टाइटल में जो विनर रहे वो थे नोवैक जोकोविच सर्बिया से, सेकंड रहे डेनिल मेडवेडेव ये रशिया से हैं। विमेंस सिंगल टाइटल में नाओमी ओसाका जापान से और जेनिफर बार्टी आपकी यूएसए से हैं। मेन चीज यही चार नाम याद रखने हैं आपको। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे thirtieth Adriatic Pearl tournament, Indian women's boxers claims five gold medals for a top finish. India women को पाँच गोल्ड मेडल मिले हैं अभी recently thirtieth Adriatic Pearl tournament में। किसमें? थर्टीएथ एड्रियाटिक पर्ल टूर्नामेंट में इंडियन वीमेन्स को पाँच गोल्ड मेडल मिले हैं। उन्होंने पाँच गोल्ड मेडल जीते हैं एड्रियाटिक पर्ल टूर्नामेंट में, जो कि इंडियन वीमेन्स बॉक्सिंग लीग होती है। ऑलराइट, अगर हम इसके बारे में पढ़ें, Indian boxing contingent finished with twelve medals at the thirtieth youth international boxing tournament. Thirtieth youth boxing tournament में, इंटरनेशनल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में इंडिया को टोटल बारह मेडल्स मिले। ठीक, Adriatic Pearl held at Budva Montenegro from February में 2021 में हुआ ये। It finish second in the overall medal tally, मतलब इंडिया ने सेकंड ओवरऑल सेकंड रैंक पे रही मेडल टैली में, और Uzbekistan took the first place while Ukraine finish the third in the medals tally. अगर हम बात करें इनकी, जो फर्स्ट पोजीशन पे रही आपकी country with highest number of medals वो थी उज्बेकिस्तान, सेकंड पे रही आपकी इंडिया, एंड जो थर्ड पोजीशन थी वो किसकी रही आपकी, वो रही आपकी यूक्रेन की। ठीक है, वो रही यूक्रेन की। उज्बेकिस्तान, इंडिया एंड यूक्रेन आपके फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड पे रहे। इंडिया के याद रखना टोटल आपके बारह मेडल्स आए हैं। ऑलराइट, चलिए फिर अगर हम देखें Indian boxing contingent finish with twelve medals, और जो फाइव वीमेन्स को गोल्ड मेडल मिले हैं वो आप फोटो में देख सकते हैं। इनका नाम है अल्फिया पठान, विनका बबरियो सोजना Chanu, Arundhati Chaudhary and T Sanamacha Chanu. I repeat इनके, तो ये जो वो फाइव वीमेन्स हैं जिनको पाँच गोल्ड मेडल मिले हैं, तो ये वो पाँच वीमेन हैं जिनको आपके गोल्ड मेडल मिले हैं, वो है Alfiya Pathan, Vinka, Baby Rojisana Chanu and Arundhati Chaudhary and the last women is T Sanamacha Chanu. ठीक, इन पाँच वीमेन को गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया या फिर गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है आपका women international women's boxing league में।
नेक्स्ट, नेक्स्ट इनके बारे में इंफॉर्मेशन ली जाए तो Indian boxing contingent finish with 12 medals, हमने देख लिया। 30 youth international boxing tournament Adriatic Pearl में। फिर जो याद रखने वाली चीज है कि इन 12 में से जो इंडियन टीम ने 12 मेडल जीते उनमें से Indian teams won 10 medals, 5 gold, 3 silver, 2 bronze और while the Indian men's team ने 2 मेडल ब्रॉन्ज के लिए। ये जो 12 मेडल की टैली है आप इसको कैसे ब्रेक किया इन्होंने, वो है 10 तो मिले वीमेन्स को प्लस 2 मिले हैं मेन को। ऑलराइट, 10 मेडल जीती हैं वीमेन्स ने और 2 मेडल जीते हैं मेन ने, जिसमें से याद रखिए 10 में से 5 गोल्ड है, 3 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज। और अगर हम मेंस की बात करें तो उन्होंने सिर्फ 2 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज याद रखने की। फिर नेक्स्ट जो विनर्स रहे उनके बारे में कुछ पढ़ें। With 2 bronze medals from Priyanshu Dabas 49 kg and Jugnu for Indian men's team, India took its total medal to 12. Priyanshu Dabas और जुगनू इन दोनों ने ब्रॉन्ज मेडल जीता फॉर मेंस इन मेन कैटेगरी में। प्रियांशु डबास जो कि 49 कैटेगरी में खेल रहे थे और जुगनू जो 91 केजी कैटेगरी में खेल रहे थे, उन्होंने 2 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं इंडिया के लिए। ऑलराइट, फिर with a total of 12 medals India second position पे रही ओवरऑल स्टैंडिंग्स में। उज्बेकिस्तान ने पहली पोजीशन हासिल की और यूक्रेन ने थर्ड पोजीशन, वो हम देख चुके हैं। विनका जो 60 केजी कैटेगरी में खेली उन्होंने गोल्ड मेडल रिसीव किया for the best women boxer of the tournament. Important cheese, best women boxer of the tournament का अवार्ड किनको मिला है? विनका जी को मिला है। ठीक है, विनका नाम है विनका, जिनको best women boxer of the tournament award मिला है। ये 60 केजी कैटेगरी में खेली थी। Next, only boxers who were under the age of 18 year took part in the tournament. Important चीज मार्क करने की, ठीक है, कि जो 18 साल से छोटे बच्चे हैं या 18 साल तक की जो वीमेन्स हैं या बॉक्सर्स थे, सिर्फ उन्होंने इस इवेंट में पार्टिसिपेट किया है। ऑलराइट, तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि ये thirtieth Adriatic Pearl tournament celebrate किया गया है, वो हुआ था इस बार, ये जिसमें इंडिया ने 5 गोल्ड मेडल जीते और सारे के सारे वीमेन ने जीते हैं। टोटल जो मेडल टैली रहा इंडिया का वो रहा 12 मेडल्स का at thirtieth youth international boxing tournament, जिसका नाम था एड्रियाटिक पर्ल और ये हुआ था मॉन्टेनेग्रो में हुआ था। फिर याद रखना 12 मेडल के साथ इंडिया का जो टैली रहा वो था सेकंड रैंक पे, फर्स्ट रैंक पे रहा उज्बेकिस्तान और थर्ड पे रहा यूक्रेन। अगर हम 12 जो 5 वीमेन ने गोल्ड मेडल जीता उनकी बात करें तो वो है अल्फिया पठान, विनकाया, बेबी रोसी सना चानू एंड अरुंधति चौधरी, और जो लास्ट पर्सन वीमेन है वो है टी सनामन चानू।
फिर याद रखिएगा 12 मेडल्स को हमने डिवाइड कैसे कैसे जीता है, जिसमें से 10 मेडल तो जीते हैं वीमेन्स ने और 2 मेडल जीते हैं मेन ने। दोनों मैन के जो मेडल थे वो है ब्रॉन्ज कैटेगरी के, और जो वीमेन ने जीते हैं 5 गोल्ड, 3 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज को। ठीक, जो मेन कैटेगरी में जिन्होंने मेडल जीता है ब्रॉन्ज वो है प्रियांशु डबास एंड जुगनू। और आपको याद रखना कि जो गोल्ड मेडल रिसीव करने वाला विनका थी, जिन, जिन्होंने गोल्ड मेडल रिसीव करा विनका वीमेन ने, ये आपकी best women boxer of the tournament का अवार्ड भी मिला इनको। ठीक है, इनको best women boxer of the tournament का अवार्ड जिनको मिला था वो था विनका। और ये याद रखना ये सारे boxer under the age of 18 years है, मतलब सारी 18 साल से छोटे हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे कि एशियन ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में इंडिया ने मेडल्स टैली में टॉप किया है। इंपॉर्टेंट मार्क करके चलिएगा इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क करके चलिएगा कि एशियन ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में जो कि फर्स्ट टाइम हुआ है उसमें इंडिया ने मेडल्स टैली में टॉप किया। ठीक है, मेडल टैली में इंडिया ने टॉप किया या फिर रैंक 1 रही इंडिया की अगर हम एशियन ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप की बात करें तो। ठीक, चलिए देखते हैं इसके बारे में कुछ information. India's 24 member Indian shooting contingent top the medal tally by bagging 11 medals. हमें कितने मेडल मिले एशियन शूटिंग ऑनलाइन चैंपियनशिप में? हमें मिले टोटल 11 मेडल्स। 11 में से जो आपको चीज याद रखनी है, 4 गोल्ड, 2 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज मेडल थे at the first Asian online shooting championship. ये फर्स्ट टाइम हुई थी ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप। ठीक, किन्होंने ऑर्गेनाइज कराई थी ये भी इंपॉर्टेंट है, ये ऑर्गेनाइज्ड बाय कुवैत। किन्होंने ऑर्गेनाइज कराई? कुवैत ने ऑर्गेनाइज कराई थी ये। ठीक है, Kuwait shooting federation, Kuwait shooting federation ने ये चैंपियनशिप ऑर्गेनाइज कराई थी। इंपॉर्टेंट चीज to remember, Kuwait shooting federation. Next thing फिर Indian shooters participated in the online competition from the doctor Karni Singh shooting range. Karni Singh shooting range से इंडियन के शूटर्स ने पार्टिसिपेट किया जो कि न्यू दिल्ली में है। फिर around 270 shooters from 22 members of Asian Boxing Confederation participated in the competition. All over the जो हमारी एशियन शूटिंग कॉन्फेडरेशन है इसमें से टोटल 274 शूटर्स ने पार्टिसिपेट किया था, जो कि 22 मेंबर्स मतलब 22 कंट्रीज या 22 कंट्रीज से आसपास से एशियन से आए थे। ठीक, फिर Indian shooter bagged 4 gold medals out of 8 gold medals which were on the offer during the competition.
आठ में से चार गोल्ड मेडल्स इंडियन को शूटर्स को मिले। Next, Asian Online Shooting Championship are the first formal meet for the Indian shooters after the pandemic. As I said, ये ऊपर लिखा भी है कि first Asian online shooting championship, और ये दिल्ली में से हुई। ऑलराइट, तो और उन्होंने ऑनलाइन कंपटीशन था ये, और ये कहाँ से शूटिंग हुई थी, इंडिया के कौन सी जगह से, वो थी न्यू दिल्ली में डॉक्टर करनी सिंह शूटिंग रेंज पे सारे शूटर्स गैदर हुए और वहाँ से ऑनलाइन ये कंपटीशन हुआ। इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा कि टोटल 22 मेंबर्स थे, 22 मेंबर्स मतलब 22 कंट्रीज जो पार्ट हैं आपकी एशियन शूटिंग कॉन्फेडरेशन की, उसमें से दो सौ चौहत्तर total shooters all over the Asian countries से आए थे इसमें पार्टिसिपेट करने। विनर्स की बात करें तो आप इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। अगर हम बात करें, सौरभ चौधरी ने मैन 10 मीटर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीता, दिव्यांश सिंह पनवर ने मेंस 10 मीटर एयर राइफल में जीता, सौरभ चौधरी ने पिस्टल में और दिव्यांश सिंह पनवर ने एयर राइफल में। फिर किनन चेन्नई ने मेंस ट्रैप में, राजेश्वरी कुमारी ने विमेंस ट्रैप में जीता। सिमिलरली अगर हम बात करें सिल्वर मेडल की, तो अर्जुन बबूटा ने मेंस 10 एयर राइफल में सिल्वर मेडल जीता और श्रेयाशी सिंह ने विमेंस ट्रैप में आपका सिल्वर मेडल जीता। तो ये गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल का मेन इंपॉर्टेंट तो गोल्ड मेडल का रहता है, तो इसके नाम याद रखिएगा। ओके, पूछे जा सकते हैं, चांसेस बहुत ज़्यादा ही होते हैं। ऑलराइट, तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा सेशन। अगर पसंद आया तो लाइक बटन को ज़रूर दबाना, इस वीडियो के लिंक को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी पता लग सके कि Current Affairs हम कितने अच्छे तरीके से आपको प्रिपेयर कराते हैं और कितना अच्छा चैनल है हमारा AffairsCloud। आप अगर नए हैं इस चैनल पे, आपने हमारी वीडियोस पहली बार देखी हैं तो जाके सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाइएगा, हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है इस चीज़ से। और अगर आपके कोई भी डाउट है, आपको किसी भी चीज़ से डाउट आ रहा है, आपको हमारी एप्लीकेशन में डाउट आ रहा है, आपको वहाँ पे कोई हमारे कोर्सेज परचेज करने में दिक्कत आ रही है, आपको PDF टाइमली नहीं मिल पा रही है उधर, या आपको कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पे कॉल कीजिएगा, हमारी टीम आप तक ज़रूर पहुंचेगी और जल्द से जल्द आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हेल्प करेगी। So guys, that's all for the day. Vikas signing off.